अब हम एक दूसरे जो प्रदूषक हैं उसके बारे में जानेंगे, हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड का जो गंध है वो सड़े अंडे जैसा होता है। अक्सर इसका जो स्रोत है वो कई बार हम देखते हैं कि जो मृत पशु पशु पक्षी होते हैं, मृत प्राणी हैं या वनस्पति के सड़ने गलने से एक अलग तरह का स्मेल आता है, एक अलग तरह का गंध आता है, उसमें ये गैस रहती है। तो प्रायः ये गैस उसी समय उत्पन्न होती है और बहुत सारे उद्योगों में जिनमें सल्फर युक्त यौगिक होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है। तो वहाँ भी हम देखते हैं कि अपशिष्ट या वेस्ट जो गैसेस होती हैं उनमें एच टू एस कॉम्पोनेंट के रूप में होता है। बहुत सारे जो तेल शोधक कारखाने हैं, गैस प्लांट है, पेपर मिल है या बहुत सारे केमिकल जो प्लांट्स होते हैं वहाँ भी ये एच टू एस गैस बहुत अधिक मात्रा में अपशिष्ट के रूप में निकलती रहती है। कई बार कुछ प्राकृतिक रूप से भी एच टू एस गैस वातावरण में फैलती जा रही है, जैसे कि ज्वालामुखी के फटने से जो लावा निकलता है उसमें गैसेस भी निकलती हैं तो उसमें भी एच टू एस गैस होता है। और सल्फर युक्त कार्बनिक यौगिकों के अपचयन से जब भी कभी ऐसे कार्बनिक यौगिक जिसमें कि सल्फर प्रेजेंट होता है उनका अपचयन होने पर भी इस तरह के एच टू एस गैस का निकलना हम देखते हैं। एच टू एस गैस के लिए जो सिंक है, वास्तव में ये जो एच टू एस गैस है वो सरलता से ऑक्सीकृत हो सकती है और ये आसानी से जब ऑक्सीकृत होती है तो एस ओ टू गैस बना लेती है। तो ये एस ओ टू के सिंक एच टू एस के लिए भी सिंक का कार्य करती है। तो जैसा हमने एस ओ टू के लिए सिंक देखा था उसी तरह से एच टू एस के भी सिंक होंगे, क्योंकि ये जो एच टू एस है ये ऑक्सीकृत होकर के एस ओ टू में ही चेंज होता है। बहुत सारे जो धातुओं के सल्फाइड बनाकर भी एच टू एस को दूर किया जा सकता है। कई ऐसे धातु हैं जिनका सल्फाइड बनाना है तो उसमें भी एच टू एस गैस का उपयोग कर लिया जाए तो एच टू एस की मात्रा को धीरे-धीरे कम किया जा सकता है। एच टू एस के बहुत सारे दुष्प्रभाव होते हैं। चूँकि इसका जो गंध है वो सड़े अंडे के समान होता है और ये गैस जो है बहुत अधिक विषैली भी होती हैं, तो ये सभी गैसें जो हैं पौधों के लिए, पत्तियों के लिए ये जो एच टू एस गैस है ये बहुत अधिक हानिकारक होती हैं। अब हम क्लोरीन के बारे में जानेंगे। क्लोरीन गैस जो है वो एक विशेष जगह पर ही प्रदूषण फैलाता है। अक्सर हम देखते हैं कि जो जल शुद्धिकरण संयंत्र होता है, जल शुद्धिकरण संयंत्र में कीटनाशी के रूप में यहाँ पर क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है। तो क्लोरीन के यौगिक के रूप में यहाँ ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग किया जाता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड से क्लोरीन उत्पन्न होता है। तो जहाँ जहाँ पर ये जल शुद्धिकरण संयंत्र होता है उस एरिया में क्लोरीन का प्रदूषण देखने को मिलता है। प्रायः जो प्लास्टिक उद्योग हैं वहाँ पर भी ये जो क्लोरीन है वो एच सी एल के रूप में प्रदूषण फैलाती है, क्योंकि क्लोरीन का ही कंपाउंड है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो प्लास्टिक उद्योगों में जो एच सी एल है वो प्रदूषक की तरह कार्य करती है। क्लोरीन का जो दुष्प्रभाव है वो हम देखते हैं कि क्लोरीन भी बहुत अधिक विषैला गैस होता है। अक्सर ये जो हमारे श्लेष्मा झिल्ली होती है, म्यूकस है, वहाँ पर ये जलन पैदा कर देती है और जल के साथ क्रिया करके दो प्रकार से ये अम्ल बना सकती है। जैसे अगर हम H2O की क्रिया Cl2 से कराते हैं तो ये दो प्रकार से एसिड बनाता है, HClO और HCl, यानी हाइपोक्लोरस अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो हम देख रहे हैं कि दो प्रकार से ये अम्ल निकालता है क्रिया करके। ये दोनों ही हानिकारक होते हैं, भले ही ये यौगिक के रूप में होते हैं। क्लोरीन को जब जल में विलय किया जाता है तो जल में विलय करके क्लोरीन को नियंत्रित किया जा सकता है, इसको कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन कई बार हम देख रहे हैं कि जल शुद्धिकरण जो संयंत्र हैं जिनमें क्लोरीन का प्रयोग किया जाता है तो ये बहुत अधिक हानिकारक भी, बहुत अधिक खतरनाक भी होता जा रहा है। तो क्लोरीन की जो अधिकता है वो जल शुद्धिकरण संयंत्र में एक हानिकारक प्रभाव भी छोड़ती है। जब हम नाइट्रोजन के ऑक्साइड की बात करते हैं तो नाइट्रिक ऑक्साइड की बात करें, यदि हम NOx लेंगे तो NOx की जगह पर हम X की जगह पर कुछ भी ले सकते हैं, NO2 हो सकता है, N2O4 हो सकता है, N2O5 हो सकता है। तो इस तरह से अगर हम NOx को कॉमन लेके चलें कि नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड हैं, जैसा हमने देखा कि नाइट्रिक ऑक्साइड जो है वो प्राथमिक प्रदूषक होता है, इसके साथ जो बनते हैं N2O है या NO है, ये सब जो हैं वो द्वितीयक प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं। कुछ हमने देख लिया है इसके बारे में, कुछ थोड़ा सा और जानेंगे। जैसे जो ताप विद्युत संयंत्र हैं या ऑटोमोबाइल के क्षेत्र हैं, वहाँ पर भी बहुत अधिक मात्रा में बहुत टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उस वहाँ पर नाइट्रोजन ऑक्सीजन से क्रिया करके NO बना लेता है। बिजली के चमकने से हमने देखा ही कि नाइट्रिक ऑक्साइड बनता है, जंगलों में आग लगने से भी नाइट्रिक ऑक्साइड बनता है। तो N2 plus O two is equal to N NO बनता है, नाइट्रिक ऑक्साइड बनता है। और जब ये NO फिर से ऑक्सीजन से क्रिया करता है तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनता है। बहुत सारे मानवीय क्रियाकलाप भी लगातार नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स को प्रकृति में बढ़ाते जा रहे हैं। उसमें सबसे पहला है ऑटोमोबाइल का क्षेत्र, गाड़ियों का प्रयोग। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जा रही है, लोग जो हैं वो गाड़ियों का प्रयोग बहुत अधिक कर रहे हैं और सभी गाड़ियों में प्रायः जीवाश्म ईंधनों का ही प्रयोग किया जा रहा है। और जो डीजल है, गैसोलीन है, इनके दहन से भी बहुत अधिक मात्रा में नाइट्रोजन के ऑक्साइड निकलते जा रहे हैं, तो इसकी मात्रा लगातार प्रकृति में बढ़ती जा रही है। सुपरसोनिक जो हवाई जहाज है उनसे भी वातावरण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड निकल रहे हैं। विभिन्न प्रकार के जो उद्योग हैं, कई ऐसे फैक्ट्रीज़ हैं जिसमें नाइट्रोजन के ऑक्साइड यानी नाइट्रिक ऑक्साइड या नाइट्रोजन के दूसरे ऑक्साइड जो हैं वो लगातार निकलते जा रहे हैं।
कई सारी ऐसे प्राकृतिक घटनाएँ हैं, जैसे यहाँ पर हम सिंक की बात यदि करते हैं, कई प्राकृतिक क्रिया नाइट्रोजन के सिंक की भांति व्यवहार करती हैं। ये ऑक्साइड जो है वो अस्थायी होते हैं और शीघ्र ही नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में विघटित भी हो सकते हैं। तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड की जो सांद्रता है वो वातावरण में कम होती जाएगी यदि नाइट्रिक ऑक्साइड को लगातार तोड़ता, तोड़े जाएँगे नाइट्रिक ऑक्साइड, तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन बनता जाएगा। कुछ प्राकृतिक और कुछ प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएँ भी नाइट्रोजन के ऑक्साइड के लिए सिंक का कार्य करती हैं। जैसे हम देखें कि टू एन ओ ऑक्सीजन से क्रिया करके परिवर्तित होता है टू एन ओ टू में, three N O two H two O से रिएक्ट होकर बनाता है टू एच एन ओ three यानी नाइट्रिक अम्ल बना, four N O two plus two H two O plus oxygen से क्रिया करके बनता है फोर एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल यहाँ भी बन रहा है। तो ये दोनों रिएक्शन में हम देख रहे हैं नाइट्रिक अम्ल बन रहा है। साथ ही हम देखते हैं कि ये जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, जब ये ऑक्सीकृत हो रहा है तो ऑक्सीकृत होकर के ये एन ओ थ्री और ऑक्सीजन बनाता है, यानी नाइट्रेट बन रहा है और ऑक्सीजन बन रहा है। अब ये जो नाइट्रेट है, एन ओ थ्री है और एन ओ टू है, ये दोनों क्रिया करके बनाते हैं N two O five. N two O five जल से क्रिया करके बनाते हैं एच एन ओ थ्री, तो ये एच एन ओ थ्री बना। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जितने भी नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड हैं, ये सिंक के रूप में कैसे हम इसको प्रयोग कर रहे हैं, किस तरह से ये प्रकृति में कम किए जा सकते हैं, उसके बारे में हमने जाना। तो नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड है वो भी बहुत अधिक दुष्प्रभाव फैलाते हैं। जैसा हमने देखा अभी कि नाइट्रोजन के ऑक्साइड जैसे हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से प्रभावित होता है, वैसे नाइट्रिक ऑक्साइड की वजह से भी प्रभावित होता है। साथ ही ये जो नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड हैं यानी द्वितीयक प्रदूषक, जैसे ही इसमें प्रकाश रासायनिक क्रिया होती है तो ये नवजात ऑक्सीजन मुक्त करते हैं और इसी वजह से एक खतरनाक स्मॉग भी बन जाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड जो है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को धीमा करता है। यहाँ हम कॉमन रूप से नाइट्रोजन के ऑक्साइड की बात कर रहे हैं, जिसमें हम nitric oxide, nitrogen dioxide, nitrogen pentaoxide, इन सभी गैसेस को लेकर चल रहे हैं। इसमें से नाइट्रिक ऑक्साइड प्राथमिक है और शेष जितने भी इसके ऑक्साइड हैं वो द्वितीयक प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं। एन ओ एक्स की बात जब हम करते हैं, यानी हम कॉमन रूप से नाइट्रोजन के ऑक्साइड की बात करते हैं, तो ये जो रंजक होते हैं उसकी चमक को भी ये कम करते हैं। अब हम हाइड्रोकार्बन के बारे में जानेंगे कि किस तरह से ये हाइड्रोकार्बन प्रदूषण उत्पन्न करते हैं या कैसे ये प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं। हम सब जानते हैं कि हाइड्रोकार्बन जो है वो हाइड्रोजन एवं कार्बन के यौगिक होते हैं और बहुत सारे ऐसे हाइड्रोकार्बन हैं जो कि वायु में प्रेजेंट होते हैं और ज़्यादातर जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वो बहुत ही कम अणुभार वाले होते हैं, वाष्पशील होते हैं और द्रव के रूप में भी पाए जाते हैं सामान्य टेम्परेचर पर।
ये जो हाइड्रोकार्बन है वो बहुत सारे मानवीय क्रियाकलापों से या प्राकृतिक स्रोतों से प्रकृति में लगातार फैलते जा रहे हैं। ये जो हाइड्रोकार्बन है इनके स्रोत के बारे में अब हम जानेंगे। हाइड्रोकार्बन प्रायः जो दलदल ज़मीन होती है या चावल के खेत होते हैं वहाँ से मीथेन गैस या एथिलीन जो है वो लगातार वातावरण में मुक्त होते हैं। इनका जो निर्माण है वो हम देखते हैं कि प्रायः जो सूक्ष्म जीवों का अनॉक्सी वातावरण में क्रियाओं द्वारा ये उत्पन्न होते हैं। सूक्ष्म जीव जब कार्बनिक यौगिकों का विघटन करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस बाहर निकलती है। यदि हम यहाँ पे लें कि सी एच टू ओ एक कंपाउंड है और इसका दो मॉलिक्यूल ले रहे हैं और इसका अनॉक्सी वातावरण में विघटन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस प्राप्त होता है। प्रायः जो पालतू जानवर हैं मीथेन की बहुत अधिक मात्रा में वातावरण में ये भी मुक्त करते हैं। ईंधन के अपूर्ण दहन से भी हम जानते हैं कि जो हाइड्रोकार्बन है वो लगातार वातावरण में मिलते हैं। हाइड्रोकार्बन के मिश्रण और कार्बन मोनोऑक्साइड ईंधन के दहन से लगातार वातावरण में मुक्त होते रहते हैं। अब हम इसके हानिकारक प्रभाव के बारे में समझेंगे। प्रायः जो हाइड्रोकार्बन होते हैं ये नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के जो ऑक्साइड होते हैं इनके साथ क्रिया करके प्रकाश रासायनिक क्रिया करते हैं और प्रकाश रासायनिक स्मॉग का निर्माण करते हैं। S M O G smog इसे कहते हैं। तो ये जो प्रकाश रासायनिक जो क्रियाएं होती हैं जिसका मनुष्य और वनस्पतियों पर बहुत अधिक बुरा प्रभाव भी पड़ता है। इसमें से जो मीथेन गैस है वो हाइड्रोकार्बन का एक प्रथम सदस्य होता है। ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और ये ग्रीन हाउस गैस के रूप में भी जाना जाता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में 20 गुना अधिक ऊष्मा को अवशोषित करने का कार्य करता है। तो मीथेन भी एक मुख्य ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करने वाला गैस होता है। हाइड्रोकार्बन और बहुत सारे जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन हैं ये बहुत तरह के शारीरिक समस्याओं को भी उत्पन्न करते हैं, जैसे आंखों में जलन या फेफड़े संबंधी बीमारियों को भी ये फैलाते हैं। हाइड्रोकार्बन का जो बहुत कम सांद्रण अवस्था होता है इस समय वो मनुष्य के लिए इतना हानिकारक नहीं होता है, लेकिन जैसे ही उसकी सांद्रता 500 से 1000 पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम होती है तो ये मात्रा जो है वो वातावरण में जैसे ही बढ़ती है इतनी मात्रा, तो यह मनुष्य के लिए, पेड़ पौधों के लिए बहुत अधिक हानिकारक होने लगती है। प्रायः इसका विषाक्त प्रभाव जो है वो मनुष्य में कैंसर का कारण बन जाता है। अब हम कुछ कणिकीय प्रदूषक के बारे में जानेंगे। कणिकीय प्रदूषक वातावरण में कणों के रूप में, जैसा नाम से स्पष्ट है कि ये कण के रूप में वातावरण में फैले होते हैं, ठोस या द्रव के सूक्ष्म कण के रूप में लगातार वातावरण में फैलते जा रहे हैं और वातावरण को प्रदूषित करते जा रहे हैं।
इन कणों का आकार दो गुणा दस के घात माइनस टू मीटर से लगभग पाँच गुणा दस के घात माइनस चार मीटर तक का होता है, यानी बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। और ये जो कणिकाएँ होती हैं वो दोनों प्रकार से उत्पन्न हो सकती हैं, जीवित और निर्जीव दोनों प्रकार की हो सकती हैं। सजीव जो, अ, जीव, सजीव या जो जीवित, अ, कणिकाओं में प्रायः जीवाणु, फफूंद, कवक, शैवाल ये सारे सम्मिलित होते हैं और इन कणिकाओं के द्वारा मनुष्य में या जो जीव जंतु हैं उन पर बहुत अधिक बुरा प्रभाव पड़ता है। निर्जीव जो कणिकाएं होती हैं इसके अंतर्गत वायुमंडल में उपस्थित जो कोहरा है, धूम है, धुआं है, धूल के कण हैं, ये सारे जो है निर्जीव पार्टिकल्स या निर्जीव प्रदूषक के अंतर्गत आते हैं। तो हमने देखा कि यहाँ पर जो कणिकीय प्रदूषक है वो जीवित भी हो सकते हैं और निर्जीव अवस्था में भी हो सकते हैं। कणिकाओं के आकार और उनकी प्रकृति के आधार पर हम इसे कई तरह से विभाजित कर सकते हैं, जैसे धूल, कोहरा, धूम्र। तो ये सारे जो, अ, प्रकार होते हैं कणिकीय प्रदूषक के, ये उनकी प्रकृति और उनके कणों के आधार पर विभाजित किए गए हैं। कणिकीय प्रदूषक को हम एक तरह से और विभाजित कर सकते हैं। पहला प्रकार होता है जीवनक्षम कणिकीय प्रदूषक और दूसरा प्रकार होता है जीवनाक्षम कणिकीय प्रदूषक। प्रायः जो जीवनक्षम, अ, कणिकीय प्रदूषक है इसके अंतर्गत जीवाणु, फफूंद, कवक ये सभी आते हैं जो कि वायु में फैले होते हैं, जो हमें सूक्ष्म आँखों से, जो हमें नग्न आँखों से दिखाई नहीं देते हैं। तो ये सारे जो, अ, कण होते हैं वो प्रायः एलर्जी उत्पन्न करते हैं और बहुत सारे पौधों पे भी इनका बुरा प्रभाव पड़ता है। इसी तरह से जो दूसरा प्रकार है जीवनाक्षम कणी प्रदूषक का, इसके अंतर्गत प्रायः हम देखते हैं ऐसे कण आते हैं जो बड़े आकार के होते हैं और इनके विघटन, अ, से या फिर, अ, सूक्ष्म कणों के संघनन से, यानी बहुत सारे सूक्ष्म कण जब आपस में मिलते हैं तो इस प्रकार से जीवनाक्षम जो कणी प्रदूषक है उनका निर्माण होता है। इसमें कोहरा है, धुआँ है, धूम्र है या धूल के कण आते हैं और ये सभी मनुष्य के लिए या जीव जंतुओं के लिए, पेड़ पौधों के लिए बहुत अधिक हानिकारक भी होते हैं। इसमें दो प्रकार होता है, एक प्राकृतिक और ये मानवीय क्रियाकलाप, दोनों से ये उत्पन्न हो सकते हैं। अब हम एक एक करके इन सभी कणिकीय प्रदूषक के बारे में थोड़ा समझेंगे। जैसे पहला है धूम। धूम कणिकाओं में ठोस तथा ठोस द्रव कणों का मिश्रण पाया जाता है, यानी इसके अंदर ठोस पार्टिकल भी होते हैं और थोड़े से इसमें द्रव अवस्था में कण भी घुले होते हैं। ये कार्बनिक पदार्थों के दहन से प्रायः उत्पन्न होते हैं।
प्रायः हम देखते हैं जो सिगरेट का धुआँ है जिसमें कि, अ, कार्बन पार्टिकल्स भी होते हैं, यानी यहाँ पे सॉलिड हो गया, और जीवाश्म ईंधन, कोयला, पेट्रोलियम, इनके दहन से भी जो धूम उत्पन्न होता है ये कणिकीय धूम के अंतर्गत आता है। धूम के जो सामान्य स्रोत है यदि हम समझेंगे तो सबसे पहले, अ, हम जानेंगे कि जीवाश्म ईंधन, प्रायः इसमें कोयला या ईंधन तेल या प्राकृतिक गैस ये सभी रहते हैं और इनका जब ऑक्सीजन की अपर्याप्त मात्रा की उपस्थिति में जब इसका ऑक्सीडेशन होता है, इसका दहन होता है, तो इस स्थिति में धूम उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर चूँकि इसमें, अ, इस तरह के जो जीवाश्म ईंधन है इसका जब अपर्याप्त ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया होती है इनमें, तो इससे बहुत अधिक मात्रा में धूम जो है वायुमंडल में फैलता है और ये धुएँ के रूप में प्रकृति में लगातार प्रदूषण फैलाती है। दूसरा हम देखते हैं कि वनों में कई बार आग लग जाती है, कृषि उत्पादों को जलाते हैं तो इनसे भी बहुत अधिक मात्रा में धूम जो है वो बाहर निकलता है। साथ ही जो वाहन का प्रयोग करते हैं उसमें कई बार कुछ ऐसे भी खराब क्वालिटी के ईंधन लिए जाते हैं जिसका अपर्याप्त रूप से ऑक्सीडेशन होता है, दहन होता है, तो यहाँ पर या इसे हम अपूर्ण दहन भी कह सकते हैं, इनसे भी इस तरह का धूम उत्पन्न हो सकता है। अगला हम देखेंगे धूल या जिसे हम डस्ट कहते हैं। प्रायः धूल के कण जो है वो पृथ्वी पे हर जगह विद्यमान है, लेकिन कई सारे ऐसे प्राकृतिक घटनाएँ होती हैं या बहुत सारे मानवीय क्रियाकलाप होते हैं, जैसे कि ज्वालामुखी का फूटना, तो बहुत सारी गैसेस इसमें से निकलती हैं, लावा निकलता है और साथ ही धूल के बहुत अधिक मात्रा भी निकलती है। बहुत सारे ऐसे औद्योगिक क्षेत्र होते हैं या औद्योगिक प्रक्रियाएँ होती हैं जिससे कि धूल जो है वो निकलता है और वातावरण में लगातार फैलता जाता है। साथ ही वाहन लगातार चल रहे हैं और वाहनों के आवागमन से भी बहुत अधिक मात्रा में धूल जो है वो वातावरण में फैल रही है। अगला हम देखेंगे धूम्र। धूम यानी धुआँ और अब हम देखेंगे धूम्र यानी फ्यूम्स। तो अनेक, अ, बहुत सारे ऐसे मेटलर्जिकल जो फैक्ट्रीज होती हैं जहाँ पे, अ, धातु कर्म प्रोसेस होता है, जहाँ अयस्क से धातु प्राप्त किया जाता है, ये सारे जो रबर फैक्ट्री है या जो धातु कर्म वाले उद्योग होते हैं वहाँ से बहुत सारे धातु ऑक्साइड या धात्विक क्लोराइड जो है वो लगातार प्रकृति में मिलते जा रहे हैं, जो कि वनस्पति के लिए भी हानिकारक है, मनुष्य और जीव जंतुओं के लिए भी हानिकारक होते हैं, क्योंकि इनमें जो धात्विक कण होते हैं उसमें प्रायः लेड होता है, पारा, chromium, arsenic, zinc, iron, nickel, इस तरह की धातुएँ प्रेजेंट होती हैं। इस प्रकार की धातुएँ जो होती हैं जब इसको ये लगातार प्रकृति में फैलती जाती है तो बहुत सारी बीमारियों का ये कारण बनती है। इसलिए प्रायः प्रयास किया जाना चाहिए कि जब ये फैक्ट्री से इस प्रकार के धात्विक क्लोराइड या धात्विक ऑक्साइड जब वातावरण में मिले तो उसको पहले ही उपचारित कर लिया जाए ताकि इसकी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा बाहर ना आ सके। बहुत सारे इसके जो पार्टिकल्स हैं वो फैक्ट्री के अंदर ही अवशोषकों द्वारा अवशोषित कर लिए जाएं। अब हम ये जानेंगे कि फ्लाई ऐश प्रदूषण क्या होता है। फ्लाई ऐश प्रदूषण जो है वो प्रायः जो कोल फैक्ट्रीज होती हैं, यहाँ पर जब ईंधन जलाया जाता है और उसके बाद जो राख बच जाता है, ये राख भी हवा के कारण प्रदूषण फैलाती है, क्योंकि हवा में मिलकर ये राख पूरे वातावरण में फैलती जाती है और इस तरह से पूरा वातावरण जो है वो फ्लाई ऐश से भर जाता है। ये जो फ्लाई ऐश है ये बहुत अधिक प्रदूषण फैलाती है, बहुत सारे बीमारियों का भी ये कारण बनती है, जैसे फेफड़े से संबंधित बीमारी, सांस फूलने जैसी बीमारी, कई सारी बीमारियों का ये कारण भी बनती है। कुछ कार्बनिक कणिका पदार्थ होते हैं, जैसे इसमें प्रायः कोल या तेल में उपस्थित जो हाइड्रोकार्बन होते हैं, इन हाइड्रोकार्बनों में प्रायः हम देखते हैं कि वायु में कार्बनिक कणिका मुक्त करने की प्रवृत्ति होती है। तो जब ये दहन होता है कोल का या तेल का, तो ये लगातार दहन होते होते इसकी जो कणिकाएं होती हैं वो वायुमंडल में फैलती जाती हैं। इसमें से PAH या पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जीवाश्म ईंधन और पेट्रोलियम के अपूर्ण दहन से सूक्ष्म कणों के रूप में लगातार वातावरण को प्रदूषित करती है। तो इसे हम शॉर्ट फॉर्म में PAH के नाम से जानते हैं, जो कि ईंधनों के अपूर्ण दहन से लगातार वातावरण में फैलती जा रही हैं। तो ये भी एक प्रकार से कार्बनिक कणिका पदार्थ है जो कि वातावरण को प्रदूषित करती है। कुछ ऐसे इंजन होता है जहाँ पर नॉकिंग को कम करने के लिए टेट्रा एथिल लेड मिलाया जाता है, यानी जब इंजन का नोदन होता है उसको कम करने के लिए उसमें टेट्राएथिल लेड या एंटी नॉकिंग सब्सटेंस जो मिलाया जाता है, तो ये भी एक वाष्पशील पदार्थ होता है और ये भी लगातार वातावरण में मिलते जाने से वातावरण को प्रदूषित करते हैं। अगला जो कणिकीय पदार्थ हम देखेंगे वो है कालिख। नाम से ही स्पष्ट है, प्रायः जो कार्बन युक्त ईंधन होते हैं उनके दहन से इस प्रकार का कालिख जो है वो उत्पन्न होता है। जो कार्बन युक्त ईंधन होता है उनका जब अपूर्ण दहन होता है तो इनके अपूर्ण दहन से धुएं के साथ कार्बन के कण भी वायुमंडल में फैल जाते हैं। तो इस प्रकार का दहन प्रायः सभी जगह देखने को मिलता है, क्योंकि प्रायः घरेलू उपयोग में भी हम ईंधन का प्रयोग करते हैं, लकड़ी, कोयला, इन सबसे हर क्षेत्र में हम कहीं ना कहीं ऊर्जा ग्रहण करते हैं और कहीं ना कहीं ये जलाया जाता है, इसका दहन किया जाता है और इससे जो कार्बन पार्टिकल्स उत्पन्न होते हैं ये ही आगे चलकर वायु के साथ मिलकर कालिख का निर्माण कर लेते हैं।
तो यहाँ पर लकड़ी के कोयले से लेकर के हर क्षेत्र में ऊर्जा प्राप्त करने का साधन जो है ये कार्बनिक युक्त ईंधन ही होता है और इसकी वजह से ही वातावरण में कालिक यानी एक काले रंग की कार्बन की लेयर जमती जा रही है जो कि प्रदूषण का कारण बनती है। अगला हम जानेंगे कोहरा। कोहरा जैसा नाम से ही स्पष्ट है, इसमें हम वातावरण में, वायुमंडल में जल वाष्प के कण भी निक्षेपित होते हैं, तो इस वजह से कोहरा का निर्माण होता है। तो कभी-कभी वायुमंडल में ये जो जल वाष्प के कण हैं वो संघनित हो जाते हैं और छोटे-छोटे पार्टिकल्स यानी सूक्ष्म बूंद के रूप में ये प्रकृति में मिलते हैं। बहुत समय पे हम ये देखते हैं कि ये जो कोहरा है ये धुंध बन जाता है। कई बार हम सुबह के समय जब उठते हैं तो देखते हैं कि चारों तरफ कोहरा बन गया है और वातावरण में नमी होती है, तो चूँकि इसमें जो छोटे-छोटे जल वाष्प के कण हैं वो आपस में संघनित होकर के बड़े कण का रूप ले लेते हैं और वातावरण में, वायुमंडल में फैल जाते हैं। तो वायुमंडल में बहुत सारी क्रियाओं के कारण, बहुत सारे मानवीय क्रियाकलाप, बहुत सारी प्राकृतिक घटनाओं के कारण इस तरह से जो कोहरा है वो बनता है। और इससे जो इन क्रियाओं से कई बार हम देखते हैं कि चूँकि इसमें जल वाष्प के कण हैं और वायुमंडल में लगातार SO2, NO2 ये सारी गैसेस जो हैं वो बनती जा रही हैं और इन गैसों की अधिकता और साथ में कोहरे में प्रेजेंट जो जल वाष्प के कण हैं इनकी क्रिया से दो तरह के एसिड भी बन जा रहे हैं, एक तो H2SO4 और एक नाइट्रिक अम्ल। और ये जो नाइट्रिक अम्ल और H2SO4 लगातार वायुमंडल में बढ़ता जा रहा है, ये भी प्रदूषण का एक बहुत बड़ा कारण होता है। तो इसमें बनने का जो कारण है वो कोहरे के कारण होता है, क्योंकि कोहरे में जल वाष्प के कण संघनित हुए होते हैं। अब हम इन कणिकाओं के दुष्प्रभाव के बारे में जानेंगे। ऐसा तो हमने साथ-साथ देखा भी, लेकिन कुछ ऐसे और दुष्प्रभाव हैं जिनके बारे में हम विस्तार से समझेंगे। वातावरण जब धुंधला हो जाता है, क्योंकि ये सारे जो कणिकीय प्रदूषक होते हैं ये लगातार वातावरण में फैले होते हैं और वातावरण में फैले होने के कारण वातावरण का जो पूरा माहौल है, यानी सूर्य की रोशनी जितनी पृथ्वी पर पड़नी चाहिए, इस तरह के कोहरा बनने के कारण, धुआं होने के कारण या धूल होने के कारण पूरा पूरा जो सूर्य का प्रकाश है प्राकृतिक ढंग से पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता है, जिससे कई तरह की परेशानियां उत्पन्न होती हैं, चाहे वो वनस्पति के लिए हो, चाहे वो जीव जंतु के लिए हो। इस तरह के कणिकीय प्रदूषक जो हैं वो कई शारीरिक बीमारियां भी उत्पन्न करते हैं। बहुत सारी परेशानियां जैसे कि आंखों में जलन या श्वसन संबंधी बीमारी, कैंसर की संभावना, ये सारी बीमारियों के कारण भी ये कणिकीय प्रदूषक बनते हैं।
सिलिकॉन युक्त जो सूक्ष्म कण होते हैं उनसे सिलिकोसिस नामक बीमारी होती है। धुएँ के रूप में कार्बन पार्टिकल्स आते हैं और कार्बन के कण जो वातावरण में कोलाइडी विलयन के रूप में प्रेजेंट होते हैं, यानी पूरे वायु में कार्बन पार्टिकल्स जो हैं वो निक्षेपित रहते हैं। ये जो कार्बन पार्टिकल हैं वह बहुत सारे ऐसे प्रदूषक पदार्थ होते हैं जिसमें कि का, कार्बन के बहुत सारे कंपाउंड भी रहते हैं और साथ में धातुओं के क्लोराइड, ऑक्साइड, इन सभी प्रदूषकों के लिए ये जो कार्बन पार्टिकल होता है ये एक बहुत अच्छा अधिशोषक भी होता है। जैसे चित्र के द्वारा हम समझ सकते हैं कि ये जो कार्बन पार्टिकल है इसके चारों तरफ इतने सारे प्रदूषक हैं जिसमें sulphur dioxide, lead oxide, lead chloride, polycyclic aromatic hydrocarbon, chloride, बहुत सारे क्लोराइड वाले कंपाउंड्स होते हैं। तो ये सभी के लिए ये जो कार्बन युक्त जो पूरा अधिशोषक है ये एक बहुत ही बड़ा प्रदूषक का कार्य करता है। वायु प्रदूषण को हम कैसे नियंत्रित कर सकते हैं? जैसा कि हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे उद्योग हैं जिनमें बड़ी-बड़ी चिमनियाँ लगी होती हैं और उन चिमनियों से निकलने वाले धुएँ से बहुत अधिक प्रदूषण फैलता है। तो जब ये चिमनियाँ बनाते हैं या उसे डिज़ाइन किया जाता है तो इसे बहुत ऊंचा बनाना चाहिए और इसमें इस तरह से व्यवस्था होनी चाहिए जिसमें कि विद्युत अवक्षेपक लगा हो, जिससे बहुत सारे जो सूक्ष्म पार्टिकल्स होते हैं ये पार्टिकल्स अंदर ही चिमनी के अंदर अधिशोषित हो जाएं और बाहर निकलने से पहले ही इसका निस्तारण कर लिया जाए। यानी धुआं जब निकले तो उसमें कम मात्रा में, बहुत ही कम सूक्ष्म मात्रा में उसमें कार्बन पार्टिकल्स या दूसरे जो पार्टिकल्स होते हैं जो प्रदूषण फैलाते हैं वो अंदर ही चिमनी के अवशोषित हो जाएं। तो इस इस तरह की व्यवस्था यदि की जाती है तो इससे हम 99% जो वायु प्रदूषण है इसे रोक सकते हैं, जो कि उद्योगों के कारण होती हैं या उद्योगों के जो धुएं हैं उनकी वजह से उत्पन्न होती हैं। दूसरा हम देखते हैं कि बहुत सारे धुएं या जो गैसेस होती हैं, ये वाष्पशील पदार्थ, ये सभी हम देखते हैं कि जल में घुलनशील होते हैं। ये जल में विलय होने के कारण जब इसको वातावरण में भेजा जाए या वातावरण में इसको भेजने से पहले यदि इसमें जल का छिड़काव कर दिया जाए तो इस वजह से जब जल की बौछार हो जाएगी तो इस जल की बौछार के कारण ये सारे जो धूल के कण हैं या जो गैसेस हैं वायु में जो फैले हुए हैं वो पहले ही जल के साथ क्रिया कर लेंगे, जल के साथ ये विलय हो जाएंगे और वातावरण में उस तरह से नहीं फैल पाएंगे जिस जो कि प्रदूषण का कारण बनते हैं। बहुत सी जगह पर हम लगातार हरे पेड़ पौधे लगाकर वृक्षारोपण के रूप में मानवीय जागरूकता लाकर भी हम प्रदूषण को रोक सकते हैं। साथ ही जो लाल बत्ती संकेतक या जिसे हम रेड सिग्नल कहते हैं, वहाँ पर यदि गाड़ी रुकी हुई है रेड सिग्नल पर तो वह गाड़ी बंद अवस्था में हो, इस तरह की जागरूकता भी हम लाकर वायु प्रदूषण को रोक सकते हैं। बहुत अधिक जहाँ पर बसाहट ना हो ऐसी जगह पर ही फैक्ट्री वगैरह लगाया जाए ताकि जो वायु प्रदूषण है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में जीव जंतुओं को, मनुष्यों को हानि ना पहुँचाए। बहुत सारे मोटर वाहन हैं जिसमें कि ख़राब क्वालिटी का ईंधन प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर हम प्रयास करें कि जो सीसा रहित पेट्रोल है उसी को उपयोग किया जाए, क्योंकि सीसा रहित जो पेट्रोल होता है उसके दहन से बहुत अधिक मात्रा में प्रदूषण नहीं फैल पाता है और सीसा जो है वो बहुत अधिक हानिकारक एक प्रदूषक भी होता है, तो इसलिए सीसा रहित पेट्रोल का प्रयोग करने के लिए लोगों को जागरूक करना चाहिए। वाहनों में उत्प्रेरकी कन्वर्टर का उपयोग करके भी या उन उत्प्रेरकी जो कन्वर्टर हैं ये लगाकर भी प्रदूषण को रोका जा सकता है। सीएनजी वाहनों का प्रयोग करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रेरित करना चाहिए और सीएनजी वाहनों को चलाने की अनुमति प्रदान की जानी चाहिए सभी लोगों को। ईंधन के रूप में गोबर गैस या बायोगैस का भी प्रयोग किया जाना चाहिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लोग उपयोग करें, इस तरह का प्रयास होना चाहिए। साथ ही जो नवीनीकृत ऊर्जा के स्रोत हैं जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, इनसे रिलेटेड जो वाहन हैं ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग में लाने चाहिए। वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए हरित रसायन या ग्रीन केमिस्ट्री के द्वारा ही हम इसे रोक सकते हैं। वायु प्रदूषण जो है वो एक तरह का क्षोभ मंडलीय प्रदूषण होता है। इसके कारण, इस वायु प्रदूषण के कारण दूसरे कई सारे जो प्रभाव हैं वो प्रकृति में देखने को मिलते हैं, जैसे कि अम्ल वर्षा है, हरित गृह प्रभाव या ग्रीन हाउस इफेक्ट है, या ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक तापमान में लगातार जो वृद्धि है, ये सभी जो है वायु प्रदूषण के कारण ही उत्पन्न होते हैं।